अगर आप अपनी equitas small finance bank की यूज़र आईडी भूल गए हैं और आप लॉगिन नहीं कर पा रहे इंटरनेट बैंकिंग में तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। मैं आपको पूरे इस प्रोसेस और स्टेप बताऊंगा कैसे आप रीसेट कर सकते हो। आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिलेगा, जैसे आप उसके ऊपर क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज खुलेगा। यहाँ पे आपको नीचे दिख रहा होगा फॉरगेट के सामने यूज़र आईडी, आपको उसके ऊपर क्लिक कर लेना है। जैसे आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने पेज खुलेगा। यहाँ पे इस तरह से आपको यूज़र डिटेल पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको सबसे पहले अपना customer id डालना है। अगर आपके पास customer id नहीं है तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक करके customer id कैसे फाइंड कर सकते हैं उसके बारे में जान सकते हैं। जैसे आप customer id फाइंड कर ले, आपको मिल जाए, उसके बाद यहाँ पे आप अपनी customer id डालिए। Customer id डालने के बाद नीचे आपको रजिस्टर मोबाइल नंबर का यूज़ करना है जो equitas small finance bank के सामने रजिस्टर्ड है, बैंक पर रजिस्टर्ड है। नाइन वन नहीं हटाना, याद रखना आपको। इसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डालना है। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद आपको कंफर्म पे सबमिट कर देना है। इसके बाद आपके रजिस्टर मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा जो आपके बैंक से लिंक है। जब आपको ये ओटीपी रिसीव हो जाए उसके बाद आपको ऊपर ये ओटीपी के सेक्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको वो ओटीपी डाल लेना है जो भी आपको रिसीव हुआ है। जैसे ही आप ओटीपी डालेंगे नीचे आपको कैप्चर ऑप्शन मिलेगा, आपको इस कैप्चर ऑप्शन पे क्लिक करके कैप्चर फिल करके कंफर्म पे क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको एक पॉपअप मिल जाएगा मैसेज कि आपकी यूज़र आईडी आपके रजिस्टर मोबाइल पे आपको भेज दिया गया है। तो आप इस तरह से अपने यूज़र आईडी फाइंड कर सकते हैं या आगे आप इसको रिसेट भी कर पाएंगे। अब आपको कैसे एसएमएस मिलेगा मैं आपको दिखा रहा हूँ। आपको कुछ इस प्रकार का एसएमएस मिलेगा। ये स्क्रीनशॉट है मेरे मोबाइल का, यहाँ पे आपको यूज़र आईडी मिल जाता है। अब आप पासवर्ड कैसे रीसेट करेंगे, आप चाहे तो दोबारा उसी पेज पे आ सकते हैं। अगर आपने ओपन है विंडो तो सिंपली आपको फॉरगेट पासवर्ड ऑप्शन पे नीचे दोबारा से क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे सेम इस प्रकार का पेज खुलेगा। सबसे पहले ऊपर आपको customer id डालना है, नीचे आपको user id डालना है, फिर register mobile number, date of birth और register email ID. User ID आपको पता चल चुका होगा कि कैसे आपको लेना है, आपके मोबाइल पे आ चुका होगा। Customer id के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है, नहीं पता है तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, आप उसे देख लीजिए। Customer id फिल करने के बाद आपको नीचे user id फिल करना है जो आपको अभी अभी रीसेट करते समय मिला हुआ है एसएमएस के थ्रू। आप यहाँ पे user id डालिए। उसके बाद आपको नीचे रजिस्टर मोबाइल नंबर डालना है। जैसे आप रजिस्टर मोबाइल नंबर डालेंगे इसके बाद आपको नीचे अपना डेट ऑफ बर्थ और उससे पहले आप चाहे तो ईमेल आईडी भी भर सकते हैं।
ईमेल आईडी डालिए, उसके बाद आप डेट ऑफ बर्थ डालिए। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे ये सारे प्रोसेस कर लेना है और उसके बाद आपको नीचे जो ऑप्शन दिख रहे होंगे सबमिट का, आपको उसके ऊपर क्लिक करना है। आपको रजिस्टर मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा, आपको ओटीपी डालना है। उसके बाद आपको नीचे कैप्चर फील्ड्स करने हैं और इसके बाद आपको कंफर्म पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे न्यू पासवर्ड का ऑप्शन आ जाएगा और नीचे कंफर्म का, तो आप पासवर्ड डाल लीजिए, जो नीचे इंस्ट्रक्शन दे रखा है लिखा हो उसी फॉर्मेट में आपको पासवर्ड क्रिएट करना है और ये डालने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। आपका पासवर्ड जो है रिसेट हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। अब आप दोबारा से उसी पेज पर आ सकते हैं जहां से आपको अपनी इंटरनेट बैंकिंग पे लॉगिन होना है। जैसे आप आएंगे यहाँ पे आप अपने यूज़र आईडी पासवर्ड डाल के कैप्चर क्लिक करके आप इसको लॉगिन भी हो सकते हैं। तो दोस्तों ओवरऑल ये थी वीडियो जिसमें आपने पासवर्ड रीसेट करना, यूज़र आईडी फाइंड करना सीखा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much.